आज मैं आपके साथ एक बहुत ही आसान से स्नैक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही झटपट बन जाता है और वो भी बहुत ही सिंपल से INGREDIENTS के साथ। आपका जब भी दिल चाहे आप इसे फ़ौरन से तैयार करें और चाय के साथ एंजॉय करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's Kitchen. Start करेंगे रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर एक कुकिंग पैन में मैंने मेजरिंग वाले कप से नाप कर तीन कप पानी लिया है। फ्लेम को ऑन करेंगे और इसमें कुछ स्पाइसेस शामिल करेंगे। सबसे पहले इसमें शामिल करेंगे थ्री फोर टीस्पून या हस्ब ज़ायका नमक, एक चाय का चम्मच chat masala powder, एक चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा, दो खाने के चम्मच oil, आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर। मिक्स कर लेंगे और इसमें बॉयल आने देंगे। बॉयल आने के बाद इसमें हम उसी मेजरिंग कप से नाप कर एक कप सूजी शामिल करेंगे जिससे हमने पानी को मेजर किया था। अब इस पॉइंट पर हमें इसके नीचे फ्लेम को थोड़ा सा हल्का रखना है क्योंकि सूजी शामिल करने के बाद पानी एकदम से dry होने लगता है। इसी तरह से लगातार चम्मच चलाते हुए इसको हम इतनी देर तक पकाएंगे जब तक कि सूजी इस पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले और उसके बाद बिल्कुल इस तरह से एक डो की शक्ल में आ जाए। तो सूजी और पानी की मेजरमेंट के लिए मैंने इस वाले मेजरिंग कप का इस्तेमाल किया था। इसका साइज़ 150 ml है। अब इसको हम इस तरह से एक खुले बर्तन में डालकर थोड़ा सा फैला देंगे ताकि ये जल्दी से अच्छे से रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाए। और जब ये इस तरह से रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो फिर इसमें हम बाकी चीज़ें शामिल करेंगे। और सबसे पहले इसमें शामिल करेंगे 200 ग्राम उबला हुआ आलू, जिसको मैंने boil करके कद्दूकश कर लिया है। इसके बाद इसमें शामिल करेंगे आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और फिलहाल इस पॉइंट पर इसमें आधा कप Corn flour शामिल करेंगे, लेकिन अगर अच्छे से बाइंडिंग नहीं होगी तो फिर बाद में इसमें थोड़ा सा Corn flour मज़ीद भी शामिल कर सकते हैं। तो बस अब इस तरह से हाथ की मदद से हमें बहुत अच्छे से इन तमाम चीज़ों की मिक्सिंग करनी है। मिक्स करने के बाद अब इस पॉइंट पर हम इस मिक्सचर को चेक करेंगे। इस तरह से थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इसे हाथ से शेप देकर oil में फ्राई करके चेक करेंगे। अगर oil में जाकर ये इसी तरह से अपनी शेप को होल्ड कर ले तो इसका मतलब है कि मिक्सचर बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन अगर ये oil में बिखरने लगे तो फिर इसमें हम थोड़ा सा Corn flour मज़ीद शामिल करेंगे। यहाँ पर ये मिक्सचर oil में थोड़ा सा बिखर रहा था तो इसलिए मैंने इसमें दो टेबल स्पून Corn flour के मज़ीद शामिल किए हैं। अब अगर आप चाहें तो आप इससे फ़ौरन भी ये स्नैक्स तैयार कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो फिर आप इस तरह से इसको थोड़ी देर के लिए प्लास्टिक रैप से कवर करके फ्रिज में रख दें, तकरीबन आधे घंटे के लिए। उस तरह से हमारा ये मिक्सचर थोड़ा सा सेटल हो जाएगा। आधे घंटे तक फ्रिज में रखने के बाद फिर इसे हम स्नैक्स तैयार करेंगे। डो को बेलने के लिए इस तरह से मैट पर थोड़ा सा oil लगाएंगे ताकि ये इसके साथ स्टिक ना हो, और फिर उसके बाद डो को इस तरह से हाथ से फैलाएंगे। अब जिस बेलन से हमें इसको बेलना है उसको भी पहले oil से ग्रीस कर लेंगे और फिर उसके बाद इस डो को या मिक्सचर को बेलन से बेलेंगे।
इसके बाद इसकी कटिंग करने के लिए इस तरह का एक छोटे साइज़ का कुकी कटर लेंगे। आप चाहें तो कटिंग करने के लिए किसी भी बॉटल का ढक्कन या ग्लास वगैरह का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन कटिंग करने से पहले हर बार इस पर अच्छे से मैदा लगाएंगे, वरना ये मिक्सचर इसके साथ चिपकेगा। तो इस तरह से अब ये फ्राई होने के लिए तैयार है। आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी शेप इसको दे सकते हैं। फ्राई करने के लिए इसको हम मीडियम से थोड़े से तेज़ गर्म ऑयल में शामिल करेंगे। ठंडे ऑयल में हमें इसको शामिल नहीं करना। और फ्लेम को भी इसके नीचे मीडियम हाई रखेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर इसी तरह से उलटते पलटते हुए इसको फ्राई करेंगे जब तक कि इसके ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए और ये क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए बहुत अच्छा सा कलर इनके ऊपर आ गया है और बहुत ही क्रिस्पी भी हो गए हैं। फ्राई करने के बाद इसको टिश्यू पेपर पर डायरेक्ट मत निकालिएगा, किसी भी कूलिंग रैक पर या छलनी में निकालिएगा ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल हो वो निकल जाए। और छलनी में जब एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए तो फिर आप इसको टिश्यू पेपर में निकाल सकते हैं। तो इसी के साथ साथ अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा और रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये स्नैक्स बहुत ही मज़े के बनते हैं। आपने देखा है INGREDIENTS भी कितने सिंपल से हैं। तो इसी के साथ साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।